आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली तीन दशमलव एक के प्रश्नों को हल करेंगे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ पूर्ण घन हैं? तो मैं इसका तीसरा प्रश्न ले रहा हूँ। यह है चार, पाँच, छ, पाँच, तीन तीन। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस संख्या का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो ये इकाई के स्थान में यहाँ तीन है तो दो से तो जाएगा नहीं, तो हम तीन से करने की कोशिश करते हैं और इसके लिए हम इसके अंकों को जोड़ते हैं। तो आप इसके अंकों को जोड़ के देखेंगे तो ये आता है चार, पाँच, नौ, छः, पंद्रह, पाँच, बीस, तीन, तेईस, तीन, छब्बीस। चूँकि छब्बीस में तीन से भाग नहीं लगता है पूरा पूरा, इसलिए आ, इस आ, संख्या में तीन से भाग नहीं लगेगा। इसके बाद चार से, तो चूँकि दो से नहीं लगा तो चार से लगने का प्रश्न ही नहीं है। चूँकि इकाई में पाँच और शून्य नहीं है तो पाँच से भी नहीं लगेगा। चूँकि दो और तीन से नहीं लगा तो छः से नहीं लगेगा। तो अब सात से कोशिश करते हैं तो हम देखते हैं कि सात से ये लग गया। इसी तरह से हम चेक करते जाएँगे। अब यहाँ पर आ गया देखिए एक तीन तीन एक, तो ये सात से भी नहीं जाएगा। तो उसके बाद आठ से भी चूँकि हम लोग देख चुके आठ से एक है तो आठ से नहीं जाएगा। चूँकि तीन से नहीं गया तो ये नौ से भी नहीं जाएगा। दस से नहीं जाएगा क्योंकि इकाई में शून्य नहीं है। तो ग्यारह से चेक करते हैं। तो ग्यारह से चेक करने का क्या तरीका है, ये आपको याद होगा। इसकी विभाज्यता, एक को तीन से जोड़ेंगे और तीन को एक को से जोड़ेंगे तो ये चार हो गया और दोनों स्थिति में ये चार हो गया, दोनों का अंतर लेते हैं शून्य, अर्थात ये ग्यारह से चला जाएगा। तो इस तरह से हमारा आ गया ये एक सौ इक्कीस। फिर हम जानते हैं कि ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस। तो इस संख्या का गुणनखंड हो गया सात गुने सात गुने सात गुने ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह। अब हम देखते हैं कि इसमें ये एक त्रिक बन रहा है और ये एक त्रिक बन रहा है। आप याद करें कि वर्ग के मामले में हम युग्म के नीचे बार लगाते थे, है ना। यहाँ घन है इसलिए ये त्रिक यानी तीन के समूह के नीचे बार लगा रहे हैं, तो ये त्रिक बन जा रहा है, अर्थात ये पूर्ण घन है। तो इसका उत्तर हो जाएगा हाँ।
ये पूर्ण घन है। इसी तरह से बाकी जो प्रश्न दिए हुए हैं इनका भी आप अभाज्य गुणनखंड करके आप जांच कर सकते हैं कि ये पूर्ण घन है अथवा नहीं। प्रश्न संख्या दो, प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे निम्नलिखित संख्याओं को गुणा करने पर पूर्ण घन प्राप्त होगा। तो इसका अर्थ यह है कि ये पूर्ण घन अभी नहीं है ये संख्याएं, तो किस छोटी संख्या से हम गुना करें कि ये पूर्ण घन हो जाए। चलिए मैं इसका प्रश्न संख्या चार लेता हूं, पैंतीस हजार सात सौ इक्कीस। सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो चूंकि इकाई में एक है यहाँ, तो दो से तो ये भाग नहीं लगेगा, तो हम तीन से कोशिश करते हैं। तीन से की विभाज्यता आप जानते हैं, इसके अंकों को जोड़ के देखते हैं कि क्या वे तीन से विभाज्य हैं अथवा नहीं। तो हम देखते हैं कि इनके अंकों को जोड़ते हैं तो वो तीन से विभाज्य हैं, अर्थात ये संख्या भी तीन से विभाज्य है। इसी तरह से हम आ, करते हुए हम इसका अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो आ, हमारा पैंतीस हजार सात सौ इक्कीस का अभाज्य गुणनखंड हो गया तीन गुना तीन गुना तीन, कितने बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन गुना तीन गुना तीन और उसके बाद सात गुना सात। अब यहाँ पर हम त्रिक बनाने की कोशिश करते हैं। तो पहला त्रिक ये हो गया, दूसरा त्रिक हो गया, लेकिन ये सात दो ही बार है, इसका त्रिक नहीं बन रहा है। तो यदि इस संख्या को हम सात से गुना कर दें तो इसका त्रिक इसका बन जाएगा। जब इसका त्रिक बन जाएगा तो ये संख्या पूर्ण घन होगी। इसलिए जो अभिष्ट हमारी सबसे छोटी संख्या है, अभिष्ट सबसे छोटी संख्या जिससे गुना करने पर पैंतीस पैंतीस हजार सात सौ इक्कीस पूर्ण घन बन जाएगी। ये हो गया सात।
प्रश्न संख्या तीन, प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे निम्नलिखित संख्याओं को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाएगा। तो इसका प्रश्न संख्या एक में लेता हूं, यह है 128। सबसे पहले हम इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो ये हमारा अभाज्य गुणनखंड हो गया है। आ, आप स्वयं से इसे करेंगे। अब इसे हम ऐसे लिखते हैं कि 128 का अभाज्य गुणनखंड जो है ये है सात बार, दो सात बार है, दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब हम तीन तीन का समूह यानी त्रिक बनाते हैं। तो एक त्रिक ये हो गया, एक त्रिक ये हो गया, लेकिन ये जो दो है इसका त्रिक नहीं बन रहा है। अगर भाग देकर हम इस दो को हटा दें तो ये बचेंगे, ये दो त्रिक रहेगा, तो ये पूर्ण घन हो जाएगा। तो अर्थात जो हमें चाहिए आ, सबसे छोटी अभिष्ट संख्या जिससे भाग दिया जा सके आ, वो है दो। इसलिए अभिष्ट सबसे छोटी संख्या ये है दो, जिससे हमें भाग देना है, और दो से अगर हम भाग देंगे तो ये बन जाएगी पूर्ण घन संख्या। प्रश्न संख्या चार, एक संख्या को पांच से गुना करने पर उसका घन कितना गुना हो जाएगा? तो स्पष्ट रूप से अगर हम पांच से गुना करेंगे तो वो 125 गुना हो जाएगा। आइए इसे लिखते हैं, यदि किसी संख्या को पांच से गुना करें तो वह संख्या पांच का घन अर्थात 125 गुना हो जाएगा। इसे इस तरह से समझ सकते हैं, मान लीजिए कोई संख्या x है और इसे हम पांच से गुना कर दे रहे हैं, है ना, तो इसका घन, तो इसका घन ऐसे हो जाएगा, यानी पाँच एक्स का घन हो जाएगा, पाँच का घन हो जाएगा, आ, ये घन है, सॉरी, तो पाँच का घन होगा तो ये पाँच का घन हो जाएगा, ये x का घन हो गया, तो ये हो गया 125 और ये x Cube. पहले ये संख्या x थी तो इसका घन था x Cube आ, या x घन। तो अब देख रहे हैं पांच से गुना करने के बाद कितने गुना हो जा रहे हैं, 125 गुना हो जा रहा है।
प्रश्न संख्या पाँच, परीक्षित प्लास्टिसिन का एक घनाभ जिसकी भुजाएँ पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हैं, एक घन बनाने के लिए ऐसे कितने घनाभों की आवश्यकता होगी? आइए देखते हैं इसे। प्रश्न संख्या पाँच, सबसे पहले हम घनाभ का आयतन निकालते हैं, क्या होता है। तो घनाभ का आयतन ये होता है, हम जानते हैं लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, तो ये हो जाएगा पाँच गुना दो गुने पाँच। इसे थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं तो ये पाँच गुना पाँच गुना दो। हम यहाँ देख रहे हैं कि ये पाँच का त्रिक बनाने के लिए हमें एक और पाँच की ज़रूरत होगी और दो का त्रिक बनाने के लिए हमें और दो की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए घनाभ के अभाज्य गुणनखंड को आ, या कहें घनाभ को आ, घन बनाने के लिए हमें घनाभ के आयतन को आ, ये त्रिक बनाने के लिए पाँच चाहिए था। अब इस दो को त्रिक बनाने के लिए हमें दो गुना दो अर्थात कुल हमें बीस से गुना करना होगा। इसलिए घन बनाने के लिए घनाभों की जो संख्या है जो चाहिए हमें वो होगी बीस। यानी इस तरह के बीस घनाभ अगर हम लेंगे तो वो एक घन बन जाएगा। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित प्रतिरूप को देखिए। इस आधार पर एक का घन जोड़ दो का घन जोड़ तीन का जो घन इस तरह से जोड़ नौ का घन जोड़ दस का घन का मान निकालिए। तो चलिए इसे हल करते हैं। तो हम प्रतिरूप के अनुसार देख रहे हैं कि इन घनों का एक से लेके दस तक के आ, संख्याओं के घनों का जोड़ होता है एक से दस तक के जोड़ का वर्ग। तो एक से अब है कि एक से दस तक का जोड़ क्या होता है, इसे कैसे जोड़ेंगे? आ, दो तरीका है, एक तो हम एक एक जोड़ दो तीन जोड़ तीन छः इस तरह से भी जोड़ सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा संख्या रहती है तो इसका एक दूसरा तरीका है, इसे हम आ, जोड़ सकते हैं इस तरह से। इसे हम समूह में बदा जोड़ते हैं, एक जोड़ दस, दो जोड़ नौ, तीन जोड़ आठ, चार जोड़ सात, पाँच जोड़ छः। आप देखिए यहाँ एक से दस तक सारी संख्याएं आ गई हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। हमने दो दो का ये समूह बना दिया। तो ये क्या हो गया, एक और दस ग्यारह, ये भी ग्यारह, ये भी ग्यारह, ये भी ग्यारह जोड़ ग्यारह। तो कितनी बार ग्यारह हो गई? देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये वर्ग। तो ये हो गया पाँच गुने ग्यारह का वर्ग, और पाँच गुने ग्यारह हो गया पचपन, पचपन का वर्ग, और पचपन का वर्ग आप निकालेंगे तो ये आ जाएगा थ्री जीरो टू फाइव यानी तीन हजार पच्चीस। यही हमारा आंसर हुआ। प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित घन में कौन सम या विषम है? तो हम लोग जानते हैं कि किसी भी आ, आ, सम संख्या का घन भी सम होता है और किसी विषम संख्या का घन विषम होता है। तो इस संख्या का ये जो होगा ये सम होगा, ये भी सम होगा, ये विषम होगा क्योंकि ये संख्या विषम है, ये भी विषम होगा।